हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों, आज का जो हमारा आज का जो हमारा टॉपिक है वो है class twelfth NCERT chapter two. तो दोस्तों, यदि आपने चैप्टर वन का कोई भी टॉपिक यदि नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो, वहाँ हमने विधिवत पूरे टॉपिक क्लियर करवा दिए थे आपको। तो चलिए, आज हमारा चैप्टर टू है, तो इसमें देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों वो है एक प्रारूपिक पुष्प की संरचना या structure of a typical flower. देखिए, एक प्रारूपिक पुष्प की संरचना जो है इसको देखते इसको देखते हैं तो मुख्य रूप से हमें दो तीन बातें पहले ध्यान में रखनी है। देखिए, जिसमें सबसे पहली बात क्या ध्यान में रखनी है हमको, आवृतबीजी पादपों में पुष्प का पाया जाना एक महत्वपूर्ण लक्षण है। देखिए, जो पुष्प हैं दोस्तों ये केवल आवृतबीजी पादपों में ही प्रेजेंट होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि ये ये पुष्प का पाया जाना आवृतबीजी पादपों का क्या है, बहुत महत्वपूर्ण लक्षण है। चलिए दोस्तों, जो दूसरा नंबर हमारा है वो है यह आवृतबीजी पादपों का जनन अंग है। और देखिए, जो आवृतबीजी पादप है जिसमें पुष्प क्या होता है, पुष्प ही क्या होता है, जनन अंग होता है, क्योंकि इसमें मेल और फीमेल दोनों ज, दोनों जननांग क्या होते हैं, पुष्प में ही उपस्थित होते हैं। चलिए देखते हैं जो तीसरी पॉइंट हमारी ध्यान में रखने योग्य बातें हैं वो क्या है दोस्तों, पुष्प एक रूपांतरित प्ररोह है। देखिए दोस्तों, यह पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू में यह हमेशा ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि पुष्प क्या है, तो पुष्प एक क्या है, रूपांतरित प्ररोह है या ओ, या सूट है। देखिए ये रूपांतरित प्ररोह का मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ। तो स्टूडेंट यहाँ पे आप समझ सकते हो। देखिए हमारे पास मान लीजिए ये हमारी मृदा के नीचे वाला जो पार्ट होता है वो तो हमारा क्या कहला गया, इसको हम क्या बोलते हैं, ये नीचे जो होता है इस नीचे वाले भाग को हम क्या बोलते हैं, रूट बोलते हैं, या इसको हम जड़ तंत्र बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, क्या बोलते हैं, रूट होती है। और इसके ऊपर का जो भाग निकलता है हमारा, जो आगे चल के तना और शाखाओं में रूपांतरित हो जाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, प्ररोह बोलते हैं। देखिए प्ररोह तंत्र होता है ये। एक तो हमारा होता है क्या, रूट सिस्टम, और इसके ऊपर का भाग जो तना बनाता है और आगे चल के कई सारे शाखाएं निकालता है, तो इस भाग को हम क्या कहते हैं, शूट सिस्टम या प्ररोह तंत्र कहते हैं। और इसी भाग में क्या होता है, प्ररोह में ही क्या होता है, आगे चल के प्ररोह किस प्ररोह ही किसमें रूपांतरित हो जाता है, फूलों में रूपांतरित हो जाता है, पुष्पों में रूपांतरित हो जाता है। तो ये किसमें रूपांतरित हो गया, चूंकि प्ररोह ही पुष्पों में रूपांतरित हो गया, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, पुष्प को एक रूपांतरित प्ररोह कहते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे हमने क्या किया है कि सभी फ्लावर के सभी भागों को हमने व्यवस्थित यहाँ पे क्या क्रम व्यवस्थित क्रम में हमने बना रखा है। चलिए दोस्तों, एक एक क्रम में हम सभी भागों को समझते हैं। हमारा पहला प्रकार है पुष्प ग्रंथ या डंठल। इसको इंग्लिश में दोस्तों हम पेडिकल भी बोलते हैं। देखिए पुष्प ग्रंथ या डंठल क्या होता है दोस्तों, यह जो यह पुष्प का क्या होता है, ग्रंथ अथवा डंठल होता है, या स्टॉक ऑफ फ्लावर यदि हम इंग्लिश में बोले तो क्या होता है, यह पुष्प का ग्रंथ होता है या डंठल होता है। तथा जिन पुष्पों में ग्रंथ पाया जाता है दोस्तों, ऐसे पुष्पों को हम क्या कहते हैं, सग्रंथि पुष्प कहते हैं।
अर्थात जिनमें वृंत उपस्थित है क्या कहते हैं हम उसको, सवृंती पुष्प कहते हैं। अब देखिए यह पुष्प का ऐसा भाग है दोस्तों जिसके द्वारा पुष्प जो है तने से या शाखे से क्या होती है, जुड़ी रहती है। चलिए हम आपको डायग्राम में दिखाते हैं कि पुष्प वृंत या डंठल। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि सबसे नीचे ये पुष्प, ये एक पुष्प की संरचना हमने बनाई है और इसमें आप देख सकते हो इसके, इसका जो सबसे निचला भाग है, ये देखिए यहाँ पर क्या है, ये पुष्प वृंत या डंठल होता है। और देखिए पुष्प का सबसे निचला भाग होता है जिसके द्वारा पुष्प जो है किसी शाखे या टहनी से क्या होती है, जुड़ी रहती है। चलिए जो हमारा दूसरा प्रकार है दोस्तों, तो देखिए जो दूसरा हमारा भाग है दोस्तों वो होता है पुष्पासन या थैलमस जिसको हम कहते हैं। देखिए पुष्पासन क्या होता है दोस्तों, यह पुष्प का वह अंग है जिस पर पुष्प के चारों भाग उपस्थित होते हैं। देखिए दोस्तों यदि मैं बात करूं तो फ्लावर में मेन चार भाग होते हैं। कितने भाग दोस्तों? मेन चार भाग होते हैं। तो इन मेन चार भाग जिनके ऊपर उपस्थित रहते हैं, है ना, अर्थात जो चारों मेन भाग जिस आस जिसके ऊपर आश्रित रहते हैं या आसन में रहते हैं उसको हम क्या कहते हैं, पुष्पासन कहते हैं। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि पुष्प को, पुष्पों के सभी भागों का आसन है ये, है ना। तो इसको हम ये भी कह सकते हैं कि पुष्प का आसन है, अर्थात इसको हम पुष्पासन कह सकते हैं। तो देखिए पुष्प के चारों भाग जो हैं पुष्पासन में ही क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं या पुष्पासन के ऊपर ही लगे होते हैं। चलिए डायग्राम में हम देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप दोस्तों एक फ्लावर की संरचना में देख सकते हो, यहाँ पास ये जो है हमारा पूरा ये भाग क्या कहलाता है, इसको ही हम पुष्पासन या थैलमस कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को हम पुष्पासन या थैलमस कहते हैं, हमारा जो ये वाला भाग है। और आप देख सकते हो पुष्प के चारों भाग यहाँ पे देख सकते हो, कैलिक्स, कोरोला और हमारे पास क्या है दोस्तों, इसके बाद जो पुमंग है और, और जो जायांग है दोस्तों, हमारा चारों भाग देख सकते हो आप, एक दो तीन चार, ये चारों भाग देख सकते हो आप इसी के ऊपर जो हैं स्थित हैं। ये देखिए ये हमारा पुष्पासन है और इसके चारों, इसके ऊपर चारों भाग पुष्प के एक दो तीन चार देख सकते हैं, चारों भाग इसमें इसके ऊपर उपस्थित हैं। चलिए दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट भाग है। अब चलिए दोस्तों हम देखते हैं पुष्प के चार प्रमुख भाग होते हैं। देखिए मेनली चार भाग होते हैं पुष्प के प्रमुख भाग। चलिए उसमें से जो हमारा पहला भाग है दोस्तों वो है बाएँ दलपुंज या कैलिक्स जिसको हम बोलते हैं। तो बाएँ दलपुंज या कैलिक्स क्या होता है दोस्तों, तो आइए समझते हैं। यह पुष्प का सबसे बाहरी चक्र होता है। क्या होता है दोस्तों, यह पुष्प का सबसे बाहरी चक्र होता है, अर्थात पुष्प में सबसे बाहर होता है तथा इसकी प्रत्येक इकाई को हम बाएँ दल या सेपल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, इसकी एक इकाई को, यानी यदि एक बाएँ दल पुंज है, यानी एक ये बाएँ दल पुंज है तो उसको हम क्या कहेंगे, बाएँ दल या सेपल कहेंगे। और जब कई सारे बाएँ दल पुंज को एक साथ हम क्या बोलेंगे, बाएँ दल पुंज बोलेंगे। और इसकी एक यूनिट या एक इकाई को हम क्या बोलेंगे, सेपल बोलेंगे या बाएँ दल बोलेंगे।
चलिए दोस्तों, और जो ये बाएँ दलपुंज होते हैं दोस्तों, ये प्रायः हरे रंग के होते हैं। देखिएगा आप फ्लावर में, किसी भी फ्लावर में देखिए दोस्तों, तो जो बाएँ दलपुंज है बाहर की ओर जो सबसे बाहर बाहरी भाग होता है वह प्रायः क्या होता है, अधिकतर हरे हरे रंग के होते हैं। चलिए हम डायग्राम में देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पास हमारे पास जो पुष्प है उसमें देख सकते हो ये जो सबसे बाहरी भाग है, यानी एक दो तीन चार, इन चारों भागों में देखिए ये जो सबसे बाहरी भाग है हमारा, इधर भी एक हमने बनाया है और इधर देखिए ये जो ये क्या है, दोनों बाहरी भाग बने हैं। तो ये बाहरी भाग क्या कहलाते हैं दोस्तों, बाएँ दलपुंज कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, बाएँ दलपुंज या कैलिक्स कहलाते हैं। चलिए दोस्तों, अब निगले अगले भाग पे चलते हैं हम। जो पुष्प का हमारा अगला भाग है दोस्तों वो है क्या, दलपुंज, या इसको हम क्या बोलते हैं, कोरोला। तो देखिए दलपुंज या कोरोला क्या होता है दोस्तों, यह पुष्प का दूसरा चक्र होता है। देखिए कैलिक्स जो है हमारा बाएँ दलपुंज क्या था, वो पहला बाएँ चक्र बाहरी बाहरी चक्र था, सबसे बाहरी चक्र था। और उसके बाद जो दूसरा बाहरी चक्र होता है वो क्या होता है, दलपुंज होता है। तो यह दूसरा पुष्प का चक्र होता है तथा इसकी प्रत्येक इकाई को हम क्या कहते हैं, इसकी प्रत्येक इकाई को हम दल कहते हैं या पेटल कहते हैं। देखिए इसकी प्रत्येक इकाई को, यानी एक दलपुंज यदि है तो उसको हम क्या बोलेंगे, पेटल बोलेंगे या दल बोलेंगे। और जब कई सारे दलपुंज मिल जाएंगे तो उनको हम क्या बोलेंगे, एक, एक यदि एक यदि दलपुंज है तो उसको हम दल बोलेंगे, और यदि कई सारे दलपुंज आपस में दल मिल गए तो उसको हम क्या बोलेंगे, दलपुंज बोलेंगे। चलिए दोस्तों, और यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिए दोस्तों कि जो दल हैं अलग-अलग रंग के हो सकते हैं। देखिए जो दलपुंज होता है दोस्तों, यह ये कोरोला जो है दोस्तों, देखिएगा आप लगभग लगभग कह सकते हो कि हर एक पौधे में अलग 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 रंग के प्रायः क्या होते हैं, कोरोला पाए जाते हैं। आप चाइना रोज में भी देख सकते हो, जिसको हम गुड़हल कहते हैं, उसमें लाल कलर का होता है हमारा जो, वो क्या कहला क्या कहलाता है दोस्तों, दलपुंज कहलाता है। वही हमारा क्या है, कोरोला है दोस्तों। चलिए दोस्तों, जो अब हम डायग्राम में देखते हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या, ये हमारा पुष्प का सबसे बाहरी चक्र था, जिसको हम क्या बोलते थे, बाएं दलपुंज या कैलिक्स बोलते थे। इसके बाद का जो दूसरा हमारा बाहरी चक्र है दोस्तों, इसको हम क्या बोलते हैं, दलपुंज बोलते हैं या कोरोला बोलते हैं। और देखिए दोस्तों, जो हमारा ये दल होते हैं या पुष्प होते हैं, ये दल क्या करते हैं, पुष्प को आकर्षक बनाते हैं। देखिए जो पुष्प को आकर्षक बनाते हैं तभी तो कीट क्या होते हैं, इसकी ओर आकर्षित होते हैं। कीटों की ओर क्या होते हैं, कीट आकर्षित होते हैं, और आकर्षित होते हैं कीट, जिसके माध्यम से क्या होता है, परागण की क्रिया संपन्न होती है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे एक नोट करने वाली चीज़ है, क्या है दोस्तों, वो बाएं दलपुंज और जो दलपुंज है, यानी जो हमारा कैलिक्स और जो कोरोला है, तो ये पुष्प के सहायक चक्र होते हैं, अर्थात इनका जनन से कोई लेना देना नहीं होता दोस्तों। ये क्या होते हैं, पुष्प के पुष्प के केवल सहायक चक्र होते हैं। और इनका काम क्या होता है दोस्तों? तो इनका काम केवल और केवल क्या है? पुष्प के जो सहायक चक्र हैं या पुष्प के जो आवश्यक चक्र हैं दोस्तों, तो पुष्प के आवश्यक चक्रों को ये क्या करता है? सुरक्षा देता है। कैलिक्स और कोरोला दोस्तों, बाएँ दलपुंज और दलपुंज, ये क्या है? पुष्प के सहायक चक्र हैं, जो क्या करते हैं? केवल पुष्प के जो आवश्यक चक्र हैं या आवश्यक जनन चक्र हैं उनको क्या करते हैं? सुरक्षा देते हैं। अब चलिए दोस्तों हम देखते हैं अपना अगला भाग जो है पुष्प का, यानी जो हम कहें तो पुष्प का तीसरा जो मुख्य भाग है वो होता है दोस्तों पुमंग, या जिसको हम क्या बोलते हैं? एंड्रोसियम बोलते हैं। तो चलिए दोस्तों जो हमारा पुमंग या एंड्रोसियम होता है तो क्या होता है? तो दोस्तों यह पुष्प का तीसरा चक्र होता है। कौन सा दोस्तों? पुमंग जो है यह पुष्प का कौन सा चक्र है? तीसरा चक्र है। और यह पुष्प का क्या होता है दोस्तों? नर भाग होता है। इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? लघु बीजाणुपर्ण भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? इसे हम लघु बीजाणुपर्ण या माइक्रोस्पोर माइक्रोस्पोरोफिल भी कहते हैं। तो चलिए दोस्तों ये जो हमारा पुमंग है, क्या कहा दोस्तों हमने कि यह पुष्प का तीसरा चक्र होता है और यह पुष्प का क्या होता है? नर भाग होता है, अर्थात नर जनन अंग होता है पुष्प का, क्योंकि इसी में पुष्प का नर जनन अंग उपस्थित होता है। इसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों? लघु बीजाणुपर्ण भी कहते हैं, है ना। और इसकी प्रत्येक इकाई क्या कहलाती है दोस्तों? पुंकेसर कहलाती है या स्टेमेन कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? इसकी हर एक इकाई, यानी एक, इसकी एक जो भाग है वो क्या कहलाएगा? स्टेमेन कहला, या इसकी हर एक इकाई क्या कहलाती है? पुंकेसर कहलाती है। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं, तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं पुंकेसर की संरचना देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए जो पुंकेसर है दोस्तों ये मुख्यतः तीन भागों से मिलकर बनता है। देखिए इसमें जो इसका पहला भाग होता है दोस्तों, यहाँ पे दो लोब दिख रहे हैं हमको। क्या दिख रहे हैं दोस्तों? दो लोब दिख रहे हैं, देख सकते हो आप पे। एक लोब ये गोलाकार है और एक ये दो लोब। इन दोनों लोबों को हम क्या कहते हैं दोस्तों? इनको हम कहते हैं परागकोश, या इसको हम क्या कहते हैं इंग्लिश में हम इसको एंथर कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? एंथर कहते हैं, और हिंदी में हिंदी में हम इसको परागकोश कहते हैं। अब देखिए दोस्तों जो दोनों लोब हैं, एक लोब हमारा ये हो गया और एक लोब हमारा ये हो गया। अब इन दोनों लोबों को जो आपस में जोड़ रहा है जो भाग, यहाँ पे देख सकते हो, ये जो दोनों भागों को जोड़ रहा है आपस में, इसको हम क्या बोलते हैं? कनेक्टिव बोलते हैं या योजी बोलते हैं। योजी का काम क्या होता है? दोनों लोबों को या दोनों एंथर को क्या करना, आपस में जोड़ना। एंथर में देखिए यहाँ पे दो लोब दिख रहे हैं, एंथर लोब दिख रहे हैं यहाँ पे। और जो इसके नीचे का जो लंबा भाग है इसको हम क्या बोलते हैं, जो बाहरी भाग है इसके नीचे का, इसको हम बोलते हैं फिलामेंट।
क्या कहा दोस्तों हमने इसको? फिलामेंट। अब देखिए दोस्तों एंथर के अंदर क्या होता है कि एक लोब में दो स्पोरेंजिया होते हैं, दो माइक्रो स्पोरेंजिया होते हैं, जिसको हम लघु बीजाणुधानी कहते हैं या परागधानी कहते हैं। देखिए पराग कोश के अंदर क्या होता है दोस्तों, परागधानियाँ हो गई। क्या ये मान लीजिए हमारा पराग कोश है, दो लोब हैं यहाँ पे, और दोनों पराग, दोनों एंथर लोब के अंदर यानी दोनों पराग कोश के अंदर आप देख सकते हो एक एंथर लोब में या एक पराग कोश में क्या है दोस्तों, एक पराग कोश में यहाँ पे देख सकते हो एक दो, यानी एक लोब में क्या है दोस्तों, दो परागधानियाँ हैं। तो दोनों लोब में मिला के टोटल कितनी परागधानियाँ हो गई दोस्तों, चार परागधानियाँ हो गई। तो एंथर के अंदर क्या होता है दोस्तों, पराग कोश के अंदर देखिए ये पराग कोश है, दो लोब हैं और इनके अंदर क्या हो गया, चार परागधानियाँ हो गई। तो इनके अंदर जो चार धानियाँ उसको क्या बोलते हैं, परागधानी या लघु बीजाणुधानी कहते हैं। इसको हम माइक्रोस्पोरेंजिया भी कहते हैं इंग्लिश में। अब देखिए दोस्तों जो माइक्रोस्पोरेंजिया है, तो माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर आप देख सकते हो कि सभी माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर हमको नीले कलर से यहाँ पे देख सकते हो आप, हमने इसको दर्शाया है। तो परागधानियों के अंदर अब या, या लघु बीजाणुधानी के अंदर क्या होते हैं दोस्तों, लघु बीजाणु होते हैं, जिसको हम परागकण बोलते हैं। और यही परागकण ही क्या होते हैं, नर जनन अंग होते हैं। तो परागकण क्या होते हैं दोस्तों, नर जनन अंग होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि परागधानियाँ के अंदर क्या है, परागकण है, या इसको लघु बीजाणु कहते हैं, या इसको इंग्लिश में हम माइक्रोस्पोरोफिल कहते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको एंथर समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों चलते हैं हम, हम इसके नेक्स्ट भाग में चलते हैं। चलिए दोस्तों, तो पुष्प के मुख्य चार भागों में से जो हमारा अब चौथा भाग है दोस्तों, उसको हम क्या बोलते हैं, जायांग बोलते हैं या स्त्री केसर बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हम जायांग बोलते हैं या स्त्री केसर बोलते हैं। और यदि इंग्लिश में हम इसको बोलें तो क्या बोलते हैं दोस्तों, गाइनोसियम बोलते हैं। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं जायांग या स्त्री केसर क्या होता है। तो दोस्तों यह पुष्प का चौथा चक्र होता है। तो हमने पहले ही आपको बता दिया ये क्या होता है, पुष्प का चौथा मुख्य भाग है तथा पुष्प का आंतरिक आवश्यक चक्र होता है। और यह देखिए पुष्प के सबसे आंतरिक भाग में होता है, तो यह पुष्प का आंतरिक है और आवश्यक भाग भी होता है पुष्प का। और यह दोस्तों क्या होता है, पुष्प का मादा जननांग है। तो यह दोस्तों क्या है, पुष्प का मादा जननांग है। इसकी प्रत्येक इकाई को हम क्या कहते हैं दोस्तों, अंडप कहते हैं या कार्पल या पिस्टिल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, कार्पल कहते हैं या हम इसको अंडप कहते हैं। तो चलिए दोस्तों क्या कहा हमने, यह पुष्प का चौथा चक्र होता है गाइनोसियम या जायांग तथा पुष्प का आंतरिक आवश्यक चक्र होता है। और यही क्या है, पुष्प का हमारा मादा जननांग होता है। और इसकी एक इकाई को हम क्या कहते हैं दोस्तों, अंडप कहते हैं।
तो देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे जायांग की संरचना देखेंगे दोस्तों। तो क्या होता है जायांग की संरचना दोस्तों, यहाँ पे देखिए हम जायांग का और चित्र बना रहे हैं दोस्तों। तो जायांग की संरचना में दोस्तों हमको मुख्य रूप से क्या दिखते हैं, तीन भाग दिखाई देते हैं। कितने भाग दिखाई देते हैं दोस्तों? तीन भाग। देखिए जायांग में दोस्तों सबसे ऊपर का जो हमारा भाग होता है इसको हम क्या कहते हैं, स्टिग्मा कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? इसको हम स्टिग्मा कहते हैं, या हिंदी में हम इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, वर्तिकाग्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? हिंदी में हम इसको बोलते हैं वर्तिकाग्र। हिंदी में हम इसको क्या बोलते हैं, वर्तिकाग्र बोलते हैं। अब देखिए दोस्तों, इसके नीचे का भाग यहाँ से लेके यहाँ तक का जो भाग होता है दोस्तों, ये क्या कहलाता है हमारा, इसको हम बोलते हैं स्टाइल। क्या बोलते हैं दोस्तों? इसको हम स्टाइल कहते हैं, या इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में हम इसको कहते हैं वर्तिका। क्या कहते हैं दोस्तों हिंदी में हम इसको, हिंदी में हम इसको वर्तिका कहते हैं। तो ऊपर का जो सबसे भाग है दोस्तों, इसको हम क्या कहते हैं, स्टिग्मा कहते हैं या वर्तिकाग्र कहते हैं। और जो दूसरा भाग है हमारा, यहाँ से लेके ये जो हमको एक नली दिख रही है एक सीधी सी, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक का जो भाग है हमारा, ये क्या कहलाता है, वर्तिका कहलाती है या स्टाइल इसको हम कहते हैं। और देखिए दोस्तों, ये जो हमारा नीचे का पूरा भाग है, ये गोलाकार जो पूरा भाग है, ये हमारा क्या कहलाता है, ओवरी या अंडाशय कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? ये हमारा ओवरी कहलाता है। तो ये तीसरा भाग हो गया। अब दोस्तों देखिए, इस बीजांड, इस अंडाशय के अंदर क्या होता है दोस्तों, अंडाशय के अंदर यहाँ पे एक संरचना बनती है, इसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, अंडाशय के अंदर बनती है, इसको हम कहते हैं बीजांड कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, ये बन गया हमारा क्या, इसके अंदर क्या है, इस संरचना को हम क्या कहते हैं, ओव्यूल या बीजांड कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, इसको हम ओव्यूल या बीजांड कहते हैं, इसको हम बीजांड कहते हैं। और ये जो तीसरा भाग था हमारा ओवरी है, इसको हम क्या कहते हैं, हिंदी में अंडाशय कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, जायांग में मुख्य रूप से तीन भाग होते हैं, स्टिग्मा या वर्तिकाग्र, और दूसरा है दोस्तों वर्तिका, और तीसरा है हमारा अंडाशय। तो देखिए इन तीनों भागों को मिला के दोस्तों हम क्या कहते हैं, ये तीनों भाग मिलके क्या कहलाते हैं दोस्तों, गाइनोसियम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं दोस्तों, ये तीनों भाग मिलके आपस में गाइनोसियम या जायांग कहलाते हैं। चलिए तो यहाँ पे आप फाइनली देख सकते हैं दोस्तों, जो हमारा गाइनोसियम है वो तीन भागों से मिलकर बना है, स्टिग्मा या वर्तिकाग्र, दूसरा दोस्तों क्या है हमारा वर्तिका, और तीसरा है हमारा दोस्तों क्या, यहाँ पे देख सकते हो आप अंडाशय। और देखिए दोस्तों यहाँ पे एक नोट करने वाली चीज़ है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। पुमंग व जायांग क्या होते हैं दोस्तों, यह पुष्प के आवश्यक जननिक चक्र होते हैं। हमने क्या बताया इसके पहले दोस्तों आपको कि जो बाएँ दलपुंज और दलपुंज होते हैं ये क्या होते हैं, सहायक चक्र होते हैं। और जो दोस्तों हमारा पुमंग या जायांग है या एंड्रोसियम व गायनोसियम है जो दोस्तों, ये क्या होते हैं, ये पुष्प के आवश्यक जननिक चक्र होते हैं। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी दोस्तों, और यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक और कमेंट करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। आपसे मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।